हलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टो वर चानल सीसे आप मैस्स टूरियल पुलगाओ तो आज का जो हमारा टॉपिक है हो है ट्रिग्नोमेट्री क्लास 10th महाराश्ट्र बोर्ड मैथेमेटिक्स पार्ट 2 का ट्रिग्नोमेट्री ट्रिग्नोमेट्री का हमारा चल रहा था प्रैक्टि से 6.1 पढ़ने वाले है तो चलिए first question देखते है इसका if sin theta equals to 7 upon 25 find the values of cos theta and 10 theta हमें यहां पर sin theta कितना यहां पर 7 upon 25 what is given तो यह सबसे परदे हम लिख लेंगे यहां पर sin theta equals to 7 by 25 अब हमें value कि इसकी find करने है cos theta की और 10 theta की अब मुझे यहां पर बतावा आप कि अगर यहां पर sin theta की होगाने तो आप cos निकाल सकते हो लेकिन उसके लिए किस formula की जरूरत है हमें yes identity ठीक है trigonometric identity की जरूरत है that is sin square theta plus cos square theta ठीक है we have sin square theta plus cos square theta equals to 1 बोल यह formula है क् कि यहां पर साइन भी है cos तो यह दोनों होना चाहिए क्योंकि साइन है आपको cos निकालना है तो sin square theta तो है हमें cos square निकालना है तो cos square के लिए हम formula अरेंज करेंगे तो cos square यहां पर रखेंगे sin square इधर shift कर देंगे अगर यह इधर चला गया तो क्या बनेंगा बुलियल दी plus है तो अभी यह minus आ जाएंगा 1 minus sin square theta 1 as it is sin theta कितना है 7 by 25 यह रख दिया हमें 7 by 25 और इसका कर दिया whole square 7 का square होता है 49 25 का होता है 625 चलो यह cross multiply कर दो क्योंकि denominator sin नहीं है आपे तो cross multiply 625 minus 49 upon 625 625 में साकर 49 चले गए तो कितने बचे 576 और यह 625 यह हो गया cos square theta taking square root हमें cos theta निकलना है तो यहाँ पर 576 किसका square है 24 का है तो यहाँ पर 24 लिख लेंगे और 625 का square root 25 तो cos theta हमें यहाँ भी मिल गया ठीक है अगर आपके पास cos theta आ गया है तो आप क्या निकल सकते हो अब देखो cos है sin है तो 10 निकल सकते हो तो 10 theta equals to we have formula sin theta upon cos theta यह basic formula है सबको पता है ठीक है तो यहाँ पर यह formula apply करना होंगा तो sin theta की value है 7 upon 25 तो 7 upon 25 और cos theta की कितने है यहाँ यहाँ पर 24 by 25 चलो तो 25 gate cancelled और यहाँ पर बचा हुआ रिशो है 7 upon 24 तो यह होगा 10 theta क्या है 10 theta कितना आ गया 7 by 24 चलो राइट अब देखते है question number 2 if 10 theta given है आपे 10 theta कितना है 3 by 4 तो सबसे पहले हम 10 theta की value लिख लेते है yes it is given 3 by 4 find the values of sec theta and cos theta अब दिखिए आपे आपको sec की value निकलना है cos की value निकलना है sec theta को आएंगा आपको यह भी पता है sec और 10 का एक relation होता है that is 1 plus 10 square theta 6 square theta होता है identity again तो we have trigonometric identities क्या होता है हो 1 plus 10 square theta equals to sec square theta बूल होता है सही है 1 as it is 10 theta की value कितना है 3 by 4 तो इसका कर देंगे हम square ठीक है आपे square है तो यह होगा 25 25 by 16 sec square theta तो taking square root ठीक है तो यहापे square root लेना है आपको sec theta की value मिल जाएंगी देखो 25 का square root कितना होता है 5 और 16 का कितना होता है 4 क्यूंकि 4 का square 16 होता है 5 का 25 इस वाज़े से चलो sec मिल गए यहापे sec theta ठीक है ना बराबर sec theta हो गया 5 by 4 अब आपको cos theta निकलना है अब cos theta कैसे मिलेंगा आपने देखाए cos और sec का inverse relation होता है ठीक है देखो sin, cos, tan, cot, sec, cos theta मैंने पहले ही पढ़ा है पहले ही lecture में पढ़ा है आप चेक कर सकते हो playlist section में सभी lecture सभी देखो sin और cosec का inverse है cos और sec तो cos theta को हम ऐसे लिख सकते है 1 by sec theta बिल्कुल लिख सकते है ठीक है तो यह इसके वज़े से inverse relation चलो cos theta की value कितनी आ गई 5 by 4 तो यहापे 5 by 4 put कर दो यह उपा चलाएंगा 4 by 5 तो यह हो गया cos theta का answer ठीक है तो cos theta is equal to 4 by 5 write down properly next question question number 3 if cot theta is given cot theta कितना है यहापे 40 by 9 40 upon 9 right find the values of cosec and sign जैसे ही cosec बोला है यहापे वैसे ही आपको पता चलेंगा yes we have to use the third identity that is 1 plus cot square theta is opposed to cosec square theta ठीक है तो identities use करने आपके यहापे तो यहापे 1 plus cot square theta equals to cosec square theta wait sorry for the inconvenience यहापे 1 plus cot square cosec square theta तो आप क्या करने वाले हो यहापे 1 as it is cot theta की value कितने है 40 by 9 और यह square और यह cosec square theta right 1 as it is आप देखो 40 का square कितना होता है 1 6 0 0 ठीक है 4 का 16 और यह 2 0 9 का 81 इधर cosec square theta ठीक है 81 into 181 81 और इधर 1 6 0 0 upon 81 equals to cosec square theta तीक है 1681 upon 81 cosec square theta अब यहापे क्या करना पड़ेंगा आपको square root लेना पड़ेंगा अब आपको यह भी बता होना चाहिए यह किस नंबर का square है ठीक है 1681 देखो अगर आपने 41 का square करके देखा तो कितना आता है 1 1 1 1 4 4 4 4 4 4 4 16 आ रहा है 1681 तो ऐसी समझ में आएंगा आपको क्योंकि आपके वह 1600 के थोड़ा सा आगे है मतलब 41 लेके देखना तो 41 का square हमें मिल जाएंगा तो हम यहापे square root ले ले लेंगे हापे ठीक है सीधा सीधा taking square root taking square root तो यहापे हमें मिलेंगा cosec theta equals to 1681 कि किसका आएंगा यह 41 का square तो taking square root 41 आएंगा 81 का कितना होता है 9 तो cosec theta कितना मिला हमें 41 by 9 यह तो होगा cosec theta अब आपको चाहिए क्या sin theta अब देखो sin theta का चाहिए तो आपको यह पता होना चैस साइन और cosec का inverse relation है तो हम इसको कैसे दिख सकते है sin theta को 1 by cosec theta तो what do we get finally we get the sin theta equals to 9 by 41 तो यह होगा इसका final answer चलो next number 4 if 5 sec theta minus 12 cosec theta equals to 0 find the values of sec theta cos theta and yes sin theta तो हमें निकालना है यहापे तीनों भी functions पहले तो condition क्या given है 5 sec theta minus 12 cosec theta equals to 0 यह given है तो यह सबसे पर हमें यहापे लिखना होगा ठीक है तो क्या लिखा हमने यहापे 5 sec theta minus 12 cosec theta equals to 0 अब थोड़ा problem यहापे यह जाएंगा आपको कि कुन सा function कैसे लिखना है तो देखिए minus 12 cosec theta यह इधर भीज़ दो सबसे पहला काम वह ही करेंगे हम ठीक है तो यह minus 12 इधर भीज़ दिया हमने तो यह बन गया plus अब x side में क्या करना है trigonometric function मतलब यह LHS में trigonometric function sec upon cosec theta यह divide हो जाएंगा और यह 12 upon कितना हो जाएंगा 5 यह 5 चला जाएंगा निचे number x side मतलब और यह trigonometric function x side अब दिखो sec को हम कैसे लिख सकते 1 by cos theta लिख सकते बोलो लिख सकते ना inverse है तो cosec को हम लिख सकते 1 by sin theta राइट और यह 12 by 5 अब sin theta उपर चला जाएंगा और cos theta वैसे निचे बोलो यह 12 by 5 क्या होंगा sin by cos yes it is 10 theta तो 10 theta था हमें मिल गए हापर 12 by 5 तो 10 theta आ गया लेकिन हमें 10 theta चाहिए इन्हें हमें sec चाहिए cos चाहिए sin चाहिए तिक है अब कैसा problem होंगा कि यहापर 10 निकल गया है अब sec कैसे निकल होंगा identity से we have trigonometric identities चलो we have 1 plus 10 square theta we have 1 plus 10 square theta equals to 6 square theta यह है ना आपने पास ठीक है use करेंगे 1 plus 10 theta कितना है यहापर 12 by 5 12 by 5 क्या कर देंगे आपे square 12 by 5 का square और यह 6 square theta 1 as it is 12 का square 144 5 का square 25 और यह 6 square theta 25 into 1 25 यह 144 और नीचे 25 और यह 6 square theta 169 upon 25 और यह 6 square theta right अब taking square root sec theta is equal to 169 का हो जाएंगा 3 13 और 25 का हो जाएंगा 5 ठीक है तो finally we get sec theta equals to 13 by 5 the square root of 169 is 13 and square root of 25 is 5 then after sec theta भी निकल गया आपे 13 by 5 cos theta निकलना है sec theta can be written as 1 by cos theta yes sec theta को हम यहापे लिख सकते है 1 upon cos theta क्योंकि inverse relation again inverse relation now sec theta equals to 1 upon cos theta cos कितना है आपे sorry हमें cos चाहिए था तो यहापे आपको cos लिखना होंगा sec तो निकल लिया था हमने तो sec 1 by sec theta लिख सकते है यहापे right cos theta equals to 1 by sec theta अब sec theta कितना है 13 by 5 तो यह 13 by 5 रख देता हो चलो यह 5 उपर चला जाएंगा 5 upon 13 तो यह बन गया cos theta is equal to 5 by 13 अब आपके पास क्या हो गया कि tan मिल गया sec मिल गया cos अब sin बाकी इसे देखो एक सिंपल सी चीज है यहाप अगर tan है तो हम sin निकल सकते कैसे tan theta equals to sin theta upon cos theta होता है बड़ावर ठीक है अब चाहिए कि आपको sin theta चाहिए sin theta वहाही पे रखो यह cos इधर multiply कर दो cos theta into tan theta बन जाएंगा sin theta equals to sin theta can be written as cos theta into tan theta लिख सकते हैं बिल्कुल अब cos theta की value put कर दो cos theta equals to 5 by 13 then multiply 10 theta 10 theta कितने है आपे 12 by 5 this 5 get cancelled finally 12 upon 13 तो sin theta equals to 12 upon 13 is the final answer तो यहापे तीनों भी ratio निकल चुके है जो आपको चाहिए थी यहापे sec theta चाहिए था हमें तो sec theta भी निकल दिया मनिया आपे cos theta yes cos theta 5 by 13 and sin theta finally 12 upon 13 right of question number 5 if 10 theta equals to 1 find a value of sin plus cos upon sec theta plus cosec theta तो 10 theta given है अगर 10 theta given है तो आप क्या निकल सकते हो आपको चाहिए कि आपे sec चाहिए सबी function निकाल लेते हम पहले तो 10 से हम क्या निकाल सकते है 1 plus 10 square theta है हमारे पास ठीक है sex square theta होता है चलो यह निकाल लेते पहले sec 10 theta कितना होगा 1 तो sex square theta equals to 1 plus 1 ठीक है 1 plus 1 2 तो sex square theta हमें 2 मिल रहा है taking square root तो sec theta होज जाएगा root 2 sec theta कितना आ गया root 2 तो sex से हम cos निकाल सकते है cos theta equals to 1 upon sec theta होता है inverse relation cos और sec का inverse relation तो 1 upon root 2 ठीक है cos भी आ गया आपे अब देखो 10 है cos मिल गया आपको तो sin निकाल सकते हो आपको कैसे निकालूंगे sin theta देखो 10 theta equals to sin by cos theta होता है ठीक है आपको क्या चाहिए sin theta चाहिए तो sin theta यह जगे पे रखो आपने cos इधर multiply कर दो तो यह बन जाएगा cos theta into 10 theta value put कर दो cos की कितनी है 1 by root 2 10 कितना है 1 है 1 तो sin theta कितना आ जाएंगे यह भी 1 by root 2 आ जाएंगा 1 into 1 1 by root 2 sin theta भी हमें आपे मिल रहा है कितना मिल रहा है हमें आपे 1 by root 2 sin and cos theta ठीक है तो sin theta equals to 1 by root 2 और यहाँ पे cos theta भी कितना आ रहा है 1 by root 2 तो यह दोनों हो गया आप sin चाहिए तो आपको cos और sec यह तीन हो मिल गए अब cos बाकी है cos भी निकाल सकते हम कैसे 1 by sin theta again inverse cos theta equals to 1 by sin theta sin कितना है आपे 1 by root 2 तो यह root 2 उपर चला जाएंगा तो cos theta हो गया cos theta कितना हो गया आपे root 2 अब finally हमें last answer निकालना है इसके लिए हम लिखते है आपे sin theta plus cos theta upon sec theta plus cosec theta चलो values put कर दो sin theta कितना है आपे 1 by root 2 तो उपर 1 by root 2 cos theta भी कितना है 1 by root 2 और नीचे कितना है sec theta root 2 देखो और cosec भी कितना है root 2 चलो कर लेते addition root 2 same denominator एक बाल लिखो 1 plus 1 यह first second और यह third term कितना हो का root 2 plus root 2 2 root 2 देखो यह दोनों भी क्या हो जाएंगे combine हो जाएंगा यह 1 plus 1 2 यह root 2 into 2 root 2 ठीक है यह दोनों combine हो गए यह first second third second and third combine हो जाते यह 2 and 2 cancel तो उपर 1 बचा और root 2 into root 2 कितना होता है root 2 into root 2 2 it is 2 1 by 2 is the answer question number 6 prove that first time sin square theta upon cos theta plus cos theta equals to sec theta तो हमें prove करना है सबसे पहले LHS ले लेंगे क्योंकि prove that हम ऐसी करते है LHS starting कर देते LHS से और हम RHS show करते ठीक है तो LHS में कितना है left hand side में sin square theta यहापे denominator में cos theta और यहापे cos theta देखें बहुत simple है जादा attention ले नहीं है आपको सबसे पहले देख लो यहापे denominator सेम है क्या करते है सबको यह पता हो न चाहिए और denominator में cos theta अब बोलो यह identity है first identity trigonometric identity sin square theta plus cos square theta 1 होता है सबको पता होना चाहिए 1 और यह नीचे क्या होता है cos theta अब बोलो 1 by cos cos का relation किसके साथ है inverse sec के साथ तो यहापे कितना में लेंगा यह sec theta तो हो गया RHS ठीक है तो LHS equals to RHS लिखो अब next देखिए आपे second है cos square theta into 1 plus 10 square theta equals to 1 चाहिए हमें तो कैसे करूंगे सबसे पहले LHS ठीक है LHS क्या है आप है cos square theta into 1 plus 10 square theta बहुत simple लग रहा मुझे यह तो cos square theta को जैसे क्या वैसे रखो मुझे बोलो 1 plus 10 square theta क्या होता है जैसे आपने दीकर हो 1 plus 10 square theta तो यह 6 square theta होता है सबको पता होना चाहिए ठीक है identity है यह भी trigonometric identity second number की तो cos square और यह 6 square cos square theta रखो वैसे अब आपको यह भी पता है कि 6 square theta को हम ऐसे लिख सकते 1 by cos square theta क्यूंकि cos and sec are inverse functions of each other तो sec theta को हम ऐसे लिख सकते 1 by cos theta 6 square को लिखेंगे हम 1 by cos square theta cos square cos square cancel 1 ठीक है तो यह भी बन गया RHS ठीक है तो LHS equals to RHS और finally आपको यह लिखना होता है therefore cos square theta 1 plus 10 square theta equals to 1 number 3 root of 1 minus sine theta और यहाँ पे है 1 plus sine theta ठीक है और आपको शो करना है sec theta minus 10 theta तो LHS लिखेंगे यहाँ पे root में कितना है यहाँ पे 1 minus sine theta दिख रहा है यहाँ पे तो उसके लिए हम rationalization use करेंगे अब rationalization क्या होता है दीखो कुछने simple है दीखो 1 plus sine theta denominator में दीख रहा है तो आपको क्या करना है इसके conjugate से multiply है मतलब यहाँ पे 1 plus है तो minus कर दो 1 minus sine theta से numerator और denominator को multiply करना है दीखो अगर यहाँ पे minus होता है तो हम क्या करते प्लस से multiply करते 1 plus sine theta से यहाँ पे plus है तो क्या कर दिया है 1 minus sine theta से numerator और denominator को multiply कर दिया है इसे कहते हम rationalization ठीक है क्या कहते है हम rationalization step चलो अब यहाँ पे दीखो numerator में सेम रैकेट दीखे आपको multiply है तो सेम रैकेट मतलब 1 minus sine theta का हो जाएंगा whole square देको x इंटो x क्या होता है ? x² होता है तो फिर 1 minus sine theta into 1 minus sine theta 1 minus sine theta का whole square यहाँ पे एक formula करेंगे कुणसा formula करेंगे ? दीखोई यहाँ पे a minus a , a minus b, by a minus b , यह होता है a square minus b square तOC पे यहाँ पे a को ने 1 , 1 का square, minus b को ने sine theta, तो sine theta का square मतलब sin square theta अब यह सीज़ी से आएंगा 1 – sin theta का whole square 1 का square 1 और यह sin square theta square root cancel तो सिदा 1 – sin theta आजेंगा लेकिन यहां से square root cancel नहोंगा यह 1 – sin square theta वैसे ही रहेंगा अब मुझे बोले 1 – sin square theta किसी को पता है कि क्या होता है नहीं पता है दिखो मैं बता तो क्या होता है यह आपको identity पता है sin square theta plus cos square theta equals to one yes तो फिर one minus sin square चाहिए था हम क्या करें one यह sin square रीदर भीज़ दो one minus sin square क्या बचेंगा यहापे cos square theta तो cos square theta होता है तो इसके जगा सीधा-सीधा क्या लिखूंगा मैं one minus sin theta यहापे root cos square theta ठीक है root cos square theta क्योंकि one minus sin square क्या होता है cos square square और square root cancel सीधा cos theta one minus sin theta upon cos theta अब उसको separate कर दो ठीक है यहापे देखो separate करना इसको one by cos theta minus sin theta upon cos theta one by cos क्या होता है sec theta तो यहापे हमें मिल रहा है sec theta और sin by cos क्या होता है 10 theta अब देखो यह RHS है वहीं चाहिए हमें तो LHS equals to RHS हो गया परो next question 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 number 4 sec theta minus cos theta into cot theta plus 10 theta equals to 10 theta into sec theta तो LHS क्या है यहापे sec theta minus cos theta और into cot theta plus 10 theta sec theta again written as one upon cos theta cos theta as it is cot theta one by 10 theta और 10 को जैसे के वैसे रखना है ठीक है तो हमने क्या कर दिया यहापे basic function था उसमें convert कर लिया एनिवेसी प्रोकल ठीक है इनिवर्ट बोल सकते है sec theta और cos theta inverse होता है तो sec को हमने लिख दिया 1 by cos क्योंकि यहापे cos था वैसे काटकॉम ने क्या कर दिया 1 by 10 क्योंकि 10 था कुछ तो भी फाइदा हो था उसका cos into cos थीक है cos theta into cos theta denominator में कितना बचेंगा यहापे cos theta यहापे दिखो 1 plus 10 theta into 10 theta right upon 10 theta थीक है समझ में आ रहा है दिखो simple से बात है आपको जो multiply करना है cross multiply यहापे 1 minus cos into cos cos square theta denominator में कितना है यहापे cos theta into 1 plus 10 into 10 10 square theta 1 plus 10 square theta denominator में 10 theta ठीक है numerator में बचाबर 1 plus 10 square theta अब यह भी पता आपको 1 minus cos square क्या होता है sin square theta कुछ देर पहले देखा था हमने वहापे ठीक है क्योंकि identity है 1 minus cos square रहा तो sin square होता है 1 minus sin square रहा तो cos square होता है और नीचे कितना बचेंगा cos theta 1 plus 10 square theta sex square theta again identity और यहापे 10 theta अब कैसे changes करूँगे आप यहापे ठीक है आपको चाहिए 10 यहापे देखो थोड़ा changes ऐसे करना है sin theta into sin theta ठीक है और नीचे क्या करना है आपको cos theta इधर क्या करना है देखो 10 theta denominator में 10 theta रखो वैसे 6 square theta को हम लिख सकते है 1 by cos square theta लिख सकते है inverse ठीक है 6 square को 1 by cos square अब क्या क्या cancel हो सकता है वो भी देखो है आपके sin by cos क्या होंगा यह 10 होंगा तो sin by cos 10 10 into sin theta upon 10 theta 1 by cos square theta ठीक है यह 10 10 cancel अब यह cos square बागी है इसको कैसे लिख सकते है देखो यह cos square को हम क्या कर सकते है cos into cos कर सकते है बिल्कुल कर सकते है next step में देखने है आपे आगे क्या करेंगे हम sin theta into 1 by cos square theta तो sin theta cos square को हमें से लिख सकते है cos theta into 1 by cos theta ऐसे split कर सकते है इसको cos into cos के form है sin by cos क्या होता है 10 theta जो कि मैं चाहिए आपे दिख रहा है 10 theta yes और 1 by cos क्या होता है sec theta तो finally आगा है answer हमारा 10 theta into sec theta आइस आर याज याज राइट हैंड साइट तो लेफ्ट हैंड साइट इक्वल्स तो राइट हैंड साइट मिल गया हमें आपे next number 5 cot theta plus tan theta equal to cosec theta sec theta again LHS link यहाँ पे cot theta plus tan theta पूरा basic में change कर दो इसको basic function cot को हम लिख सकते है cos by sin बोलो लिख सकते है tan को हम लिख सकते है sin theta by cos theta अब कर दो cross denominator same नहीं है cross multiply cos theta into cos theta plus sin theta into sin theta denominator में इन दोनों का multiplication sin theta into cos theta बोलो cos into cos क्या होता है cos square theta और sin into sin sin square theta denominator में sin theta into cos theta sin square theta plus cos square theta always 1 तो यह 1 by sin theta into cos theta अब separate कर दो 1 into sin theta upon 1 into cos theta 1 by sin क्या होता है cosec ठीक है inverse function तो sin और cosec का relation होता है तो 1 by sin cosec 1 by cos क्या होता है यह होता है sec theta आ गया RHS LHS equals to RHS next number 6 1 upon sec theta minus 10 theta equals to sec theta plus 10 theta again LHS लेना है आपको यहापे 1 upon sec theta minus 10 theta ठीक है अब देखो थोड़ा सा यहापे कि RHS में आपको चाहिए क्या sec theta plus 10 theta तो आपको उपर चाहिए मतलब यहाँ पर चाहिए तो कैसे करेंगे आप यह sec theta minus 10 theta है तो opposite sign लेना है उससे multiply कर दो तो 1 by sec theta minus 10 theta जैसे के वैसे रखना आपको देखो multiply करना numerator में sec theta plus 10 theta से क्यों कर रहे है ऐसे आपको चाहिए वहाँ पर तो नीचे भी हमें sec theta plus 10 theta से multiply करना होता है तो यह भी rationalization है minus का plus कर दिया दोनों numerator और denominator को multiply कर दिया तो देखो यह अगर 1 के साथ multiply होगा तो यह sec theta plus 10 theta यहाने वाला है अब देखो यहाँ पर a minus b a plus b यह formula अपले होगा यहाँ पर a minus b and a plus b क्या होता है यह formula a square minus b square rationalization में यह एक algebraic formula use होता है जान में रखिए तो यहाँ पर sec theta होगा तो sec theta का square करेंगे sec square theta क्योंकि a का square है मतलब a square sec square theta minus b मतलब 10 square theta b का square मतलब 10 square theta sec square theta minus 10 square theta क्या होता है नहीं समझ में आता देखो तो sec square को हम ऐसे लिख सकते है 1 plus 10 square theta identity है न 10 square 10 square cancel तो 1 बचेंगा और यह उपर कितना है sec theta plus 10 theta जो हमें एंसर चाहिए तो मिल गया है यहापर sec theta plus 10 theta अगे न रहस ठीक है तो right hand side और यहापर left hand side और फाइनल यह लिखते जाओ गेंड में ऐसा therefore 1 by sec theta minus 10 theta equals to sec theta plus 10 theta next number 7 sin raise to 4 theta minus cos raise to 4 theta equals to 1 minus 2 cos square theta तो एले चास sin raise to 4 theta minus cos raise to 4 theta अब सबसे पहले observe कि यह आप क्या चाहिए cos square theta चाहिए square में आए तो sin raise to 4 को हम ऐसे लिख सकते है sin square theta का power 2 देखो 2 to the 4 ही होता इसलिए और cos raise to 4 theta को भी हम ऐसे लिख सकते है cos square का square अभी इसको a समझ लिजे यहाँ पर और इसको b तो a square minus b square apply कर सकते हो आप a minus b a plus b ठीक है तो यहाँ पर apply कर दो यहाँ ठीक है a minus b मतलब sin square theta minus cos square theta यह होगा है a minus b देखोए sin square theta के जगा नहीं a है तो a के जगा sin square theta तो a minus b मतलब sin square minus cos square अभी क्या होगा a plus b that is sin square theta plus cos square theta ठीक आप बोलेंगे square कैसे आ रहे है इसको a समझो इस तब bracket को a समझो तो a minus b और a plus b अब आगा है समझो है sin square theta minus cos square theta जैसे के वैसे रखो अब आपको पता यह कितना होता है 1 होता है बोलो sin square theta plus cos square theta कितना होता है 1 ठीक है तो 1 into कुछ भी कर देया तो यह उतना है तो sin square theta तो आपको मिल गया आप है और cos square लेकिन आपको answer में सिफ cos square ही चाहिए तो sin square को हम replace कर सकते है sin square theta को हम कैसे लिख सकते है 1 minus cos square theta क्यों लिख सकते है मैंने पहले बुला है ना cos square को 1 minus sin square लिख सकते है और sin square को 1 minus cos square तो इसके जगा यह replace कर दिया और यह cos square theta अब बोले हाँ पे 1 जैसे के वैसा ठीक है minus 1 minus 1 minus 2 तो minus 2 क्या बनेंगा यहाँ पे cos square theta जैसे minus x और minus x minus 2x होते है 2x होता है तो वैसे ही cos square theta है cos square तो दोनों minus है minus और minus होंगा दोनों भी addition minus 1 minus 1 minus 2 तो यह हो गया आपका RHS तो LHS equals to RHS ठीक है ठीक है अब देको next question sec theta plus 10 theta चाहिए आपका answer cos theta upon 1 minus sin theta तो फिर से LHS ले लिंग यहाँ पे LHS है sec theta plus 10 theta अब answer में दिखिए sin and cos दिख रहे हैं तो इसको भी आपको sin and cos में convert करना है तो sec com लिख सकते है 1 by cos theta और 10 com लिख सकते है sin theta by cos theta बूलो लिख सकते हैं बिल्कुल लिख सकते हैं ठीक है अब denominator हो गया same तो cos theta जैसे के वैसा है एक बार और ऊपर क्या हो जाएंगा 1 plus sin theta दोनों का addition अब 1 plus sin theta हो गया इसका rationalization करो क्यों करना है denominator में आपको 1 minus sin theta दिख रहे है तो अब यह plus है तो minus से multiply करो numerator denominator में 1 plus sin theta upon cos theta as it is ठीक है अब देखो यहाँ पर क्या करना आपको 1 minus sin theta से multiply करना है 1 minus sin theta 1 minus sin theta राइट अब देखो 1 plus sin theta a plus b a minus b यहाँ पर अपला होंगा a plus b a minus b a square minus b square यह formula अपला होंगा ठीक है तो apply कर दो 1 का square 1 minus sin theta और यह बचा है cos theta 1 minus sin theta राइट अब 1 का square 1 minus sin square इधर है cos theta bracket में है 1 minus sin theta अब आप बोल सकते 1 minus sin square क्या होता है cos square अगे 90 theta ठीक है तो cos theta और यह है cos theta 1 minus sin theta एक cos क्या हो जएगा इसमें से cancel तो आगया answer आपका cos theta upon दिखो यह आपे लिख ले तो मैं answer final answer एक cos cancel होगे तो ऊपर cos बचेंगा ठीक है cos square था ना तो एक cos cancel होगे इसमें से सबसे पहले लिख लेते हैं 10 theta plus 1 by 10 theta यह given है आपको 2 है आपको यह शो करना है ठीक है इस तो square दिख रहा है तो इधर squaring on both side कर ले तो मैं यहापे squaring on both side ठीक है squaring on both side तो यहाँ पे यह हो जाएंगा 10 theta plus 1 upon 10 theta का whole square और इधर 2 का square बोलो 2 का square कितना होता है 4 यहाँ पे a plus b whole square का formula apply करो a square plus 2ab plus b square तो देखो a square मतलब पहले का square 10 theta का plus 2ab 2 a मतलब यहाँ पे 10 theta b 1 by 10 theta plus 1 by 10 theta का whole square ठीक है यह हो गया a square plus 2ab plus b square 10 theta 10 theta cancer तो यह 10 square theta 2 बन जा 2 1 by 10 square theta equals to 4 अब यह 2 shift कर दो इधर तो हम answer क्या मिलेंगा 10 square theta plus 1 by 10 square theta equals to 4 यह plus तो इधर shift कर दिया minus तो 4 minus 2 2 आगया answer चेक कर लो देखो सीधा सीधा answer मिल गया आपको LHS RHS लिखनी के भी ज़रूत नहीं सीधा answer आगया 10 square theta plus 1 by 10 square theta equals to 2 नेक्स्ट नमबर 10 10 a upon 1 plus 10 square a whole square यहाँ पर है प्लस कॉट a upon 1 plus cot square a whole square साई ने कॉसे शो करना है तो LHS लेंगे यहाँ पर क्या है यहाँ पर 10 a 1 plus 10 square a का square और यहाँ पर है cot a 1 plus cot a cot square a का square अब यह कोई भी बोल सकता है सीधा सीधा answer मिलेंगा यहाँ पर दीखो 1 plus 10 square theta 6 square theta तो यहाँ पर 6 square a आएगा और उसका whole square cot a इधर 1 plus cot square cosec square a तो cosec square a का square अब इसको कैसे लिख सकते है और क्या तारीका है देखो 6 square a जो दिख रहा है आपको इसको हम आइसे लिख सकते है 6 square a into 6 square a लिख सकते है cot as it is और cosec square a को हम आइसे लिख सकते है cosec square a यह whole square है न इसलिए cosec square a into cosec square a ठीक है जैसे x square को हम x into x लिख सकते है वैसे वो bracket into bracket कर दिया हमने यहाँ पर तीक है अब क्या क्या हो सकता है यहाँ पर क्या possibilities है राइट ऐसे लिख सकते है और 6 square को 1 by cos square a into 6 square a को 1 by cos square a plus cot a को cos a by sin a और cosec को 1 by sin a तो sin square a 1 by sin square a ऐसे लिख सकते है बिल्कुल ठीक है अब क्या-क्या cancellation possible है सबसे पहले तो यह उपर shift हो जाएंगा यहां से यह भी उपर shift हो जाएंगा ठीक है तो यह चला जाएंगा उपर तो sin a into cos square a into cos square a denominator में कितना है यहाँ पर एक single cos a right यह आपके देखो sin square a sin square a तो यह चला जाएंगा उपर cos a के साथ cos a into sin square a into sin square a upon कितना है यहाँ पर sin a एक sin क्या हो जाएंगा यहाँ से cancel यहाँ से 1 cos क्या हो जाएंगा cancel कितना बचा है यहाँ पर sin a और यहाँ पर cos a into cos square a that is cos cube a ठीक है और यहाँ पर देखो cos a sin a into sin square a sin cube a यह हो सकता है यहाँ ठीक है यहाँ फिर a कम कर सकते हम इसको थोड़ा अच्छे से और sin a into यहाँ पर cos a बचाता और इतर cos square a ठीक है प्लस यहाँ पर cos a sin a cos a sin a और यहाँ पर sin square a थोड़ा observe कर यहाँ पर sin a cos a common देख रहा है तो यह cos square a bracket में बचेंगा प्लस यह चला गया तो इधर sin square a देखो sin square theta plus cos square theta कितना 1 तो sin a into cos a into 1 तो final answer आ गया है sin a into cos a that is RHS ठीक है तो इस तरीके से मैंने कर लिया है आपर राइट हो नेक्स्ट क्वेश्चन नम्बर 11 लेको सेक रेस्टू कितना है यहाँ पर 4 है LHS ले लेंगे हम LHS इक्वल्स टू सेक रेस्टू 4a 1-sin रेस्टू 4a-210 square a थोड़ा सा अब्ज़र करें यहाँ पर सेक रेस्टू 4 इसको हम कैसे लिख सकते हैं 1 by cos रेस्टू 4a ठीक है सेक और cos का reciprocal आपको पता है inverse function है सेक और cos इसलिए आम ऐसे लिखेंगे 1-sin2 a sin2 a ऐसे लिख सकते इसको sin2 का square ठीक है 4 को ऐसे लिख सकते हैं बिलकु लिख सकते है sin2 a का square माइनस 2 10 square a अब थोड़ा observe कर लिज़े यहाँ पर a minus मतलब यह 1 को भी आम ऐसे लिख सकते है 1 का square minus sin2 a का square ठीक है इस तरीके से और यह कितना है इधर 2 10 square यह अलगी चल रहा है इधर और इसके नीचे कितना है cos raised to 4 a अब यहाँ पर यूश करेंगे a square minus b square a minus b a plus b तो a मतलब 1 minus sin2 a और यहाँ पर होगा 1 plus sin2 a ठीक है a minus b a plus b और नीचे कितना है यहाँ पर cos square a into cos square a ऐसे लिख सकते हैं cos raised to 4 a into cos square a और यह कितना हो रहा है 2 10 square a अब इसके पीछे का reason क्या है cos square a क्यूब यहाँ पर 1 minus sin2 cos square होता है इसलिए cos square theta 1 minus sin square theta cos square theta तो cos square a मिल जाएंगे यहाँ पर यह हो गया 1 plus sin square a denominator में देखो cos square a into cos square a cos square a cancel और इधर है 2 10 square a अब इसको divide कर लो 1 by cos square a 1 upon separate करना हमें 1 by cos square a plus sin square a upon cos square a minus 2 10 square a अगले वाला step 1 by cos square sex square a ठीक है क्योंकि 1 by cos क्या होता है सेक होता है तो इसलिए sex square a और यह sin by cos 10 होता है तो यह 10 square a और इतर कितना है माइनस 2 10 square a राइट अब देखो है यहाँ पर आप क्या लिख सकते हो यहाँ पर sex square a को हम लिख सकते sex square a 10 square a minus 10 square a लिख सकते है यहाँ पर रूको एक मिनिट हाँ देखो 2 में से 1 चला गया तो कितना होता है माइनस माइनस 10 square a बराबर है बोलो से ना अरे नहीं समझ में आते यह देखो ऐसा भी कर सकते हो sex square theta को हम ऐसे लिख सकते है one plus 10 square theta लिख सकते है कि नहीं बोलो और यह जैसे के वैसा इधर वाला portion जैसे के वैसा आप तो आगया समझ में sex square को मैंने one plus 10 square लिखा क्योंकि 10 में चल रहा है अब क्या होता है यह one plus 10 square 10 square 2 10 square 2 10 square यह plus है और इधर वाला minus है दोनों भी cancer plus 2 10 square है minus 2 10 square है cancer और फाइनल ही हमें answer मिल गया है आपर one कि जो चाहिए था हमें answer मिल गया है इस तरीके का calculation करना है आपको दिको one by cos कर दिया तो one by cos square था इस x square बन गया sin by cos tan होता है तो 10 square बन गया है दिको square है तो और यह 2 10 square है एक स्क्सक्वर काम नहीं आप लिख दिया वन प्लस 10 square 10 square 10 square 10 square 2 10 square और यह answer question number 12 last question of this practice set अच्छे से पढ़िए question ठीक है समझ लिए अच्छे से 10 theta upon sec theta minus 1 10 theta sec theta 1 upon 10 theta sec theta minus 1 थोड़ा सा observe कर लिजिए आपे 10 sec 1 तो ऐसा कुछ relation है हमारे पास 1 plus 10 square sec square यस है तो हो यूज करेंगे हम भी है 1 plus 10 square theta equals to क्या होता है sec square theta होता है आप देखो हम 10 square theta यहाँ पर रखूंगा मैं और यह sec square theta में से क्या कर दूंगा 1 यहाँ पर shift कर दूंगा minus 1 ठीक है यहाँ पर a minus b a plus b formula यूज कर सकते हम a minus b क्योंकि a square minus b square है a minus b a plus b sec theta plus 1 राइट और 10 square को हम इसे split कर सकते है 10 into 10 theta अब आपको क्या करना है एक 10 theta यहाँ पर ही रखना है और यह sec theta minus वाला आपला जो term है यहाँ पर लेके ना जैसे LHS में दिख रहा है आपको ठीक है बराबर वो मिलेंगा sec theta minus 1 equals 2 और यहाँ पर sec theta plus 1 अपन क्या करना इधर वाला 10 theta shift कर देना ठीक है यहाँ तक समझ में आया जो बहुत होतीज़ी है यह problem बराबर धन में रखो ठीक है इसी टाइप का है अब यहाँ पर क्या हो गया है यह equal ratio आगया ठीक है अब यहाँ पर theorem of equal ratio आपको answer कहा चाहिए SEC RHS में 10 theta plus sec theta plus 1 ठीक है 10 theta sec theta और minus 1 तो आप क्या कर सकती हो इसमें add कर दो यह तो tan theta वैसे रखेंगे हम यहाँ यह से SEC theta minus 1 अब देखो मैं क्या कर देता हूँ यहाँ 10 theta add कर देता हूँ यहाँ 10 theta plus sec theta plus 1 ठीक है इसमे क्या मिला दिया मैंने add कर दिया 10 theta और वैसे ही 10 theta में यहाँ पे मैं add कर ले तो इधर वाला देखो आप numerator add कर रहे हो तो denominator भी denominator में add करना होता है तो इसे ही कहते हैं theorem of equal ratio क्या है इसके हम इन यहाँ पे theorem of equal ratio अब यह क्या होता है देखो a by by c by d अगर given है तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं a by b is equal to ऐसे लिख सकते है a plus c और b plus d ठीक है माइनस भी कर सकते है add भी कर सकते है लेकिन हमें तो यहाँ पे add चाहिए तक बराबर देखिए यह आगए answer आपका ठीक है थोड़ा arrange करना होंगा हमें यहाँ पे therefore 10 theta upon sec theta minus 1 यह 10 theta ऊपर है यह sec theta यह plus 1 पहले 10 चाहिए आपको पहले 10 लिख लो यहाँ पे ठीक है बाद में plus sec theta और last में minus 1 तो यह होगा इसका final answer ठीक है तो इस तरीके से आज हमने practice set 6.1 trigonometry unit का कर ल यह साथ ही साथ बाकी friends के साथ share कर दे अभी तक जिन्होंने similarity phythagoras theorem के lectures देखिने होंगे साथ ही साथ इसके basic lecture देखिने होंगे तो आप देज सकते हो हमारे playlist section में जाके ठीक है thank you